motu और patlu एक सुंदर समुद्र तट पर घूमने गए थे। समुद्र की लहरों की ध्वनि, तट पर किनारे की खास चिराग और गर्मी से बचने के लिए शादी वाले पेड़ पौधों का संगम उन्हें आनंददायक महसूस करा रहा था। वे दोस्त बहुत ही खुश और उत्साहित थे। वहां पर उन्होंने स्थानीय लोगों से सुना कि समुद्र के गहराई में एक samudri khajana छिपा हुआ है। लोग कह रहे थे कि जो भी उस खजाने को पा लेता है, उसका भविष्य स्वर्ग से भी अधिक सुखमय होता है। motu और patlu के कानों में यह सुनकर खुशी की लहर उतर गई। वे तत्पश्चात समुद्र के अंदर घुसने का निर्णय लिया। दोनों ने अपनी नाव को तैयार किया और समुद्र के गहराई में प्रवेश किया। वहां पर उन्हें कई मुश्किलें आने लगी, लेकिन उनका होनहार और वीर दिल उन्हें हर मुश्किल को पार करने में सक्षम बनाता गया। एक दिन वे नाव को समुद्र के एक गहराई में ले जा पहुंचे, जहां पर उन्हें एक पुरानी खोज खोलने की खोज करने के लिए आवश्यक था। motu और patlu बिना किसी देरी के उसे खोलने के लिए उतावले हो गए। उन्होंने खोज की खोज में कई उतार चढ़ावों का सामना किया, लेकिन उन्होंने अपनी हिम्मत नहीं हारी। आखिरकार उन्होंने उस खोज को खोल दिया और जैसे ही वे खोज की खोज में घुसे, उन्हें एक चमत्कारिक दृश्य नजर आया। खोज का खोज, वे एक पुरानी ताला दरवाजा मिला, जिसे खोलने के बाद उन्हें आश्चर्यचकित कर देने वाला दृश्य दिखाई दिया। वहां पर उन्हें देखकर आश्चर्य हुआ कि खोज में एक भविष्यवाणी भी छिपी हुई थी। वह भविष्यवाणी उन्हें यह बताती थी कि जो भी इस खजाने को पाता है, उसका भविष्य खुशहाली से भरा होता है। motu और patlu ने उस खजाने को खोला और उसमें से अनगिनत गहने, सोने के सिक्के और अन्य प्रमुख आभूषण निकाले। वे अपनी खोज का अभिनंदन करते हुए उन सभी खजाने को अपनी नाव में रख दिया और समुद्र के किनारे की ओर अपना पथ प्रियसी किया। जब वे अपने गांव में लौटे तो उन्होंने उन खजानों को गांव के लोगों के साथ साझा किया। सभी गांव वाले खुशी-खुशी उन खजानों को देखकर चमक उड़ रहे थे। motu और patlu को वह खजाने मिलने के बाद उनका जीवन भरी हुई थी। वे अब अपने गांव के हीरो बन गए थे और उनका नाम पूरे गांव में चर्चा में था। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें अपने सपनों की पूर्ति के लिए मेहनत और संघर्ष करना चाहिए। व्यक्तिगत उत्थान के साथ-साथ हमें समाज के लिए भी कुछ करना चाहिए।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.